तो गाइस आज की वीडियो में हम करेंगे गाइस अपने एडजेक्टिव पैराज। तो गाइस एडजेक्टिव पैराज अभी बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। गाइस इनका देखिए इंग्लिश में तो लगते हैं वर्ड होते हैं, पर उनका हिंदी मीनिंग कुछ और ही होता है। तो चलिए गाइस तो अब से आप धोखा नहीं खाएँगे अगर इंग्लिश में कुछ ऐसे वर्ड्स आएँगे। तो चलिए वीडियो को बिना देर के स्टार्ट करते हैं। क्राई अप दोस्तों क्राई अप का मतलब होता है उत्साह बढ़ाना बढ़ना या फिर बढ़ाना। इनमें दोनों ही हो जाता है। वैसे गाइस देखिए क्राई अप अप का मतलब तो होता है ऊपर और क्राई का मतलब होता है रोना, पर इसके अंदर है क्राई अप उत्साह बढ़ाना। एग्जाम्पल देखिए, आओ इस संघर्ष के लिए उस, उस उसका उत्साह बढ़ाए। Let us cry him up for this trial. Guys अगर मैं आपको बता दूँ कि इसमें क्राई फिर बीच में हिम और फिर अप आया तो गाइस अगर इसमें आई you we दे अगर ये आएँगे तो गाइस इस क्राई और अप के बीच में आएँगे ना। अगर इसके अंदर नहीं लगा इनके बीच में तो हमारा सेंटेंस गलत हो जाएगा। कॉल ऑफ कॉल ऑफ का मतलब होता है रद्द करना या फिर समाप्त करना। एग्जाम्पल मजदूरों ने हड़ताल खत्म कर दी। The labour called off the strike. Strike मतलब होता है हड़ताल। कॉल ऑन किसी व्यक्ति से मिलने जाना। वह कल शाम मुझसे मिलने आया। He called on my me sorry he called on me yesterday evening. वह कल शाम मुझसे मिलने आया। He called on me yesterday evening. Next word is come across किसी से अचानक मिलना। कम अक्रॉस किसी से अचानक मिलना तो उसको कहेंगे मैं कल उससे अचानक अचानक ही मिला। I came across him yesterday. I came across him yesterday. Call in call in का मतलब होता है बुलाना। कॉल इन मीन्स बुलाना। Please call your father in. कृपया अपने पिताजी को अंदर बुलाओ। कॉल योर फादर इन जैसे गाइस उसके अंदर था ना क्राई अप, क्राई फिर बीच में आई भी जो था वो और उसके बाद अप लगा था, तो गाइस इसमें भी यही है। देखिए ध्यान से देखिए, प्लीज कॉल आ गया, फिर उसके बाद योर फादर के बाद फिर इन आया है। Please your father sorry please call your father in. Last and last word guys हमारा ये कॉल ओवर नाम पुकारना। कॉल ओवर नाम पुकारना होता है गाइस। देखिए बॉस यश को यश और मयंक का नाम पुकार रहे हैं। जो बॉस होगा कोई और वो यश का और मयंक का नाम पुकार रहा है तो हम इसको कहेंगे boss is calling over the Yash and Mayank name. Boss is calling over the Yash and Mayank name. तो गाइज अगर आपको इस वीडियो का पार्ट टू चाहिए तो गाइज कमेंट लिख, लिखना न भूलें।